नमस्कार दोस्तों, आज है 16 जून 2023 और आज SSC MTS के फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हो चुका है और पहले शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों को देखेंगे आंसर के साथ। तो जो लोग आज पेपर देकर आए हैं वो सभी मिला लीजिए कि आप लोगों ने जो आंसर किया है सेंटर में वो सही है या गलत है। और जिनका पेपर अभी 17, 18, 19 और 20 को है वो लोग तो ज़रूर देखिए, क्योंकि साथियों आपका पूरा पेपर इसी टाइप से बनेगा, ऐसे ही क्वेश्चन आपसे भी पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा और नए साथी जितने भी हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तो देखेंगे आज के पहले शिफ्ट में पूछे गए जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आंसर के साथ, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि सन 2001 में किस सहनाई वादक को, है ना, सहनाई वादक आपसे पूछा था, किस सहनाई वादक को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था? और इसका राइट आंसर हो जाता आपका बिस्मिल्लाह खां, ठीक है, क्योंकि बिस्मिल्लाह खां ये मशहूर सहनाई वादक, इनको सन 2001 में भारत रत्न से नवाजा गया था। तो बिस्मिल्लाह खां यहाँ करेक्ट आंसर हो जाता, जो कि सहनाई के मशहूर वादक रहे। और साथ ही साथ आपको एक चीज़ और याद रखना है साथियों यहाँ कि देखिए 2001 में बिस्मिल्लाह खां के साथ साथ कला के क्षेत्र में लता मंगेशकर को भी भारत भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था, ठीक है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। चलिए आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, केलुचरण महापात्र का संबंध किस नृत्य से है? तो ओडिसी। किसी किसी का कहना है कि सर ये क्वेश्चन इस टाइप से पूछा गया था कि ओडिसी नृत्य के किस नर्तक को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाता है केलुचरण महापात्रा ही, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसा था आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि सरदार भगत सिंह के साथ साथ इनमें से और किन को फांसी की सजा हुई थी या फांसी हुई थी? तो देखिए सरदार भगत सिंह के साथ साथ सुखदेव और राजगुरु को भी फांसी दी गई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाता सुखदेव और राजगुरु। साथियों क्लास अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करते चलना, क्योंकि आपके एक लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। और अब तो लाइव क्लासेस भी शुरू हो चुकी हैं चैनल पर। देखिए अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था कि किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय रिट जारी कर सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये साथियों, संविधान से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा था। एक और पूछा था वो भी मैं बताऊंगा। तो देखिए किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट रिट जारी करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद 226। अगर आपसे पूछे कि सर्वोच्च न्यायालय है ना, यानी सुप्रीम कोर्ट जो होता है सर्वोच्च न्यायालय, ये किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 32 के तहत। ये दोनों ही चीजें आपको याद रखना है, ठीक है। लेकिन आज पूछा था उच्च न्यायालय, तो 226 आपका राइट आंसर हो जाता।
चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन एक पूछा था, असम में फसल कटाई के वक्त कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो देखिए बिहू, तीन प्रकार का बिहू कुल मिलाकर असम में मनाया जाता है और ये फसल कटाई के वक्त ही मनाया जाता है। जैसे कि देखो बिहू त्योहार को बो, बो, बोहाग बिहू, रंगोली बिहू के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, जो कि फसल कटाई के वक्त मनाया जाता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि सन 1900 ईस्वी में ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? बहुत ही ये डीप क्वेश्चन था और बहुत ही मतलब हार्ड, बहुत मुझे तो ये लग रहा है कि 95% जो बच्चे हैं वो आज इस क्वेश्चन को स्किप कर दिए होंगे या गलत हो जाएगा, क्योंकि साथियों ये जो है आ, इतना पुराना पूछ लिया है, अब बताओ कौन याद रखता है यार इतना पुराना। अब देखिए सन 1900 में जो ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था वो था पेरिस में, पेरिस है ना, फ्रांस पेरिस में। तो पेरिस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता जो कि ग्रीष्मकालीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था साथियों, है ना, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक ये था जो कि पेरिस फ्रांस में आयोजित हुआ था 1900 ईस्वी में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि पीलिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? अब देखिए ये जो पीलिया रोग होता है ना साथियों, जिसको हम जॉन्डिस के नाम से जानते हैं, जॉन्डिस, इसमें क्या होता है कि त्वचा, शरीर का शरीर और आंख, नाखून जो है ये सब पीला पड़ जाता है, ठीक है, ये सब क्या होता है, पीला पड़ जाता है। और ये साथियों विटामिन की कमी से अगर पूछे तो विटामिन बी बारह इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये विटामिन बी बारह की कमी से होता है। विटामिन बी बारह जिसका रासायनिक नाम है साथियों साइनोकोबालामिन, क्योंकि इसमें कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है, इसलिए इसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन। चलिए आगे आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि लोधी वंश में किस शासक का नाम निजाम खां था? ये भी क्वेश्चन बड़ा ही डीप पूछ लिया है। तो साथियों देखिए सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी जो थे ना, उनका जो बचपन का नाम था, बचपन का नाम, वो बचपन का नाम था निजाम खां, ठीक है। तो सिकंदर लोधी अगर आपके ऑप्शन में दिया हुआ था तो ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता हंड्रेड परसेंट। अब आप हमें बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि सिकंदर लोधी ऑप्शन में था या नहीं। चलिए आगे देखेंगे। तो आगे आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि हिमालय पर्वत के सबसे बाहरी हिस्सा को किस नाम से जाना जाता है? कई सारे ऑप्शंस थे, हिमाद्री, शिवालिक और भी कई सारे ऑप्शन दिए हुए थे। तो देखिए हिमालय पर्वत के जो बाहरी वाला हिस्सा है ना साथियों, उसको शिवालिक के नाम से जानते हैं। आप सभी पढ़े होंगे और बिल्कुल इस क्वेश्चन को आज छक्का छोड़ा दिया होगा, है ना। तो शिवालिक इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता। चलिए आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, व्हाइट मैन कप का संबंध किस खेल से है? तो भाई व्हाइट मैन कप का संबंध टेनिस से है। तो लॉन टेनिस या टेनिस आपके ऑप्शन में दिया हुआ होगा, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। व्हाइट मैन कप का संबंध जो है वो साथियों टेनिस से है, तो लॉन टेनिस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता।
आगे बढ़ते हैं। आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, इनमें से कौन सी बीमारी प्रोटीन की कमी से होती है? अब देखिए, प्रोटीन की कमी से क्वाशी और क्वाशी नामक बीमारी होती है, जो खास तौर पे बच्चों को होती है। चौदह वर्ष से कम आयु के जो बच्चे होते हैं उनको अगर भरपूर मात्रा में, मतलब कि जितना मिलना चाहिए उतनी मात्रा में प्रोटीन अगर नहीं मिलती है तो ये बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। यह तो क्वासी योरकर बीमारी आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। चलिए आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एथिलीन अगर आपके ऑप्शन में दिया हुआ था तो फिर आपका करेक्ट आंसर हो जाता। अगर एथिलीन ऑप्शन में नहीं था तो एसिटिलीन दिया होगा, ठीक है। एसिटिलीन या एथिलीन दोनों में से कोई एक हंड्रेड परसेंट आपके ऑप्शन में रहा होगा और आप सभी ने इस क्वेश्चन को करेक्ट किया होगा, ये मुझे आप पे भरोसा है। चलिए आगे आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि प्रधानमंत्री आवास योजना 2021 में शहरी क्षेत्र से, ठीक है, शहरी क्षेत्र में देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना दो प्रकार का होता है, एक होता है ग्रामीण में और एक होता है आपका शहरी में। एक होता है साथियों देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना, एक होता है अर्बन और एक होता है रूरल, ठीक है। तो अर्बन में आपको पूछा था कि अर्बन में 2021 में किस राज्य ने, किस राज्य ने पहला स्थान प्राप्त किया था, तो राइट आंसर हो जाता उत्तर प्रदेश, ठीक है। और देखिए 2022 में अगर पूछे तो 2022 में प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन क्षेत्र में यानी शहरी क्षेत्र में झारखंड को पहला स्थान मिला है। ये दोनों ही चीजें आपको याद रखना है, ठीक है। आगे आपसे क्वेश्चन पूछा था 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो भाई बिहार आपका करेक्ट आंसर हो जाता। सबसे कम अगर पूछे तो अरुणाचल प्रदेश राइट आंसर होगा। लेकिन आज पूछा था कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है, तो बिहार आपका राइट आंसर हो जाता। चलिए आगे आपसे क्वेश्चन पूछा था कि भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा तथा उसे अक्षुण्ण रखने के मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किस संख्या स्थान पर किया गया है? अगर ऐसा पूछा था तो साथियों देखिए संविधान का जो अनुच्छेद इक्यावन का ए है जिसमें मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया है, और कितने प्रकार के मौलिक कर्तव्य हैं तो ग्यारह प्रकार के मौलिक कर्तव्य हैं। उसमें से ये जो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जो जिसका प्रावधान अनुच्छेद इक्यावन का ए में है, इसमें भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता के बारे में कितने संख्या पर बताया गया है, तो ग्यारह में से जो तीसरा स्थान है ना, तीसरा, उसमें बताया गया है। तो अगर तीसरा, पहला, दूसरा, तीसरा ऐसे ऑप्शन में था तो तीसरा आपका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर किस समुदाय से संबंध रखते थे। अब देखिए, अगर आपसे समुदाय पूछा था, जाति समुदाय, तो आपको पता होगा कि भीमराव अंबेडकर का, डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू जिले में एक महार परिवार में हुआ था। ठीक है, वह महार जाति को उस समय अछूत समझा जाता था। तो महार जाति अगर ऑप्शन में महार दिया हुआ था कहीं पर, तो ये महार आपका जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता। आगे आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि आरबीआई जो बैंकों को ऋण देता है वह किस दर पर लेता है, देता है। तो देखिए आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है। तो देखिए रिजर्व बैंक जो बैंकों को ऋण देता है वह साथियों रिवर्स रेपो दर पर देता है। तो रिवर्स रेपो दर ऑप्शन में था जो कि 100% आपका राइट आंसर हो जाता। साथियों ओवरऑल अगर जीएस की बात करें लेवल की तो थोड़ा सा बढ़ गया है पहले से, और इंग्लिश जिनका शुरू से ठीक है उनके लिए तो ठीक है, बाकी जो लोग इंग्लिश नहीं पढ़ते हैं उनके लिए टफ है। बाकी आपका सेक्शन ए वाला जो पेपर है रीजनिंग और मैथ वाला, उसमें तो केवल आपको क्वालिफाइंग करना है और उसमें आपका नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, आप लोग तुक्का भी लगा सकते हैं। लेकिन सेक्शन बी जीएस और इंग्लिश वाला जो पेपर है उसमें आपका नेगेटिव मार्किंग भी है, तो उसको थोड़ा आसान आ, मतलब आराम से केयरफुली उसको करिएगा, ठीक है। चलिए तो साथियों वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।